नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा कि किस तरह से आप लोग जो है एक किसमिश का बिजनिस शुरू कर सकते हो दोस्तो अगर आप किसमिश का होलसेल बिजनिस शुरू करना चाहते हो तो सस्ती से सस्ती किसमिश का स्टोक आपको कहां से मिलेगा हमेशہ चलता है क्की किष्मिась Kelsey जो है हर चीज में इस्तिमाल होने वाली चीज है हमेशे इसको खाया जाता है हर तरह का इनसान इसको खाता ए दोस्तों इस बिजनिस को आप किसी भी शहर में शुरू कर सकते हो किसी भी गाउ में शुरू कर सकते हो कहीं भी आप इस बिजनिस को शुरू कर सकते हो देगे दोस्तों अगर मैं इन्वेस्मेंट की बात करूँ तो आप इस बिजनिस को शुरू करने के लिए 2000-5000,00-3000-5000,00 रुपे लगा करके भी इस Business को शुरू कर सकते हो और आप लागखों रुपे इंवेस्ट करके भी इस Business को शुरू कर सकते हो क्योंकि ये depend करता है कि आप इस Business को किस तरह से करना चाहते हो उसी इसाब से इसमें investment भी लगेगी देखें दोस्तों किश्मिस का बिजनिस करने के लिए मैं आपको दो तरीके बताता हूँ सबसे पहला तरीका है ट्रेडिंग का तरीका ट्रेडिंग का मतलब होता है जैसा आपने सुना होगा stock market में लोग stocks को खरीते तो उसमें वो क्या गरते हैं कि एक company का stock खरीते हैं और उसको बेच देते हैं मतलब यहां से खरीदा और यहां पर बेच दिया ऐसे ही हम अलग-अलग सामान में भी करते हैं तो ऐसे ही आप किशमिस में भी कर सकते हो कि एक जने से आपने बलक में किश्मिस का स्टोक खरीदा और उसको किशी दूसरे इनसान को same to same ऐसे के ऐसे ही जादा महेंगे रेट में बेच दिया मतब सारा का सारा बेज दिया धीरे धीरे नहीं सारा का सारा बेज दिया इसे कहते हैं ट्रेडिंग करना इसलिए दोस्तों ट्रेडिंग में थोड़ा मुनाफ़ा भी कम होता है अगर आप किसी भी चीज को लेकर ट्रेडिंग करते हो जैसे मैं अभी किश्मिस की बात कर रहा हूँ अगर आप कहीं से 50 किलो या 100 किलो किश्मिस लेकर के उसको पूरा का पूरा किसी एक बंदे को बेच देते हो तो जाहिर सी बात है उसमें आपको मुनाफ़ा कम होगा अगर आप उसे धीरे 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 बेचते हो तो उसमें आप ज़्यादा मुनाफ़ा निकाल सकते हो मतलब ट्रेडिंग ना करके अगर आप उसकी होल सेलिंग करते हो या फिर आप उसकी रीटेलिंग क प्लांट लगा सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं कि किश्मिस जो है, उसकी मैनिफेक्चरिंग कैसे होती है, मतलब किश्मिस कैसे बनती है, जैसे दोस्तों आपने नासिक का नाम सुना होगा, अगर आप नासिक गए हो, ये नासिक महारास्टरा में बढ़त अब आप सबी को तो पता ये होगा, जो किश्मिस है, वो अंगूर से बनती है, किश्मिस जो है, वो अंगूर से बनाई जाती है, और अंगूर के अंदर भी जो है, शूगर का जो लेवल होता है, उसको चैक किया जाता है, कि शूगर का जो लेवल है, वो कितना है, तो उस ह साब से जो है उसको किशमिस में बदला जाता है मतलब जो अंगूर है उसको किशमिस में बदला जाता है मतलब उसको उसमें बनाया जाता है निकि अंगूर से किशमिस बनती है मतलब पहले उसे सुखाया जाता है उसके बाद वो किशमिस बनती है तो दोस्तों अगर आप किश लगाईए तो आपको बिजनिस करने में आसानी होती देगे दोस्तों अगर आप प्लांट लगाना चाहते हैं तो प्लांट में जो खर्चा आएगा वो कम से कम 10 लाग मैक्सिमम 15 लाग 20 लाग तक आपका जो है खर्चा आजाएगा लेगिन प्लांट उसी जगा लगाना जहां अंगूर की खेती होती है अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप डारेक्ली किश्मिस को खरीदना चाहते हो तो सस्ती से सस्ती किश्मिस आप कहां से खरीद सकते हो जैसे कि दोस्तों आपने महाराश्रा का नाम तो सुना ही होगा महाराश्रा में नासिक सांगली है तो सा आप जो हैं अगोर की काफी अची खासी odora का मिया अच्छी काफी खेटी क्योंकि ऐसी जगह से अगर आप directly किश्मिस खरीदते हो, तो आपको सस्ता पढ़ेगा, बहुत ज्यादा सस्ता पढ़ेगा, जितनी ज़्यादा मंगवाओगे, उतना ज्यादा सस्ता पढ़ेगा, और बहुत सारे लोग मंगवाते भी हैं, जो लोग दिल्ली से हैं, जो लोग मैं आपको बताता हूँ कि आप किशमिस का जब बिजनिस करोगे तो इसमें अच्छा मुनाफ़ा आप कैसे निगा लोगे सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ सज़स्ट करना चाहूंगा जब आप डारेक्ली किसानों से माल खरीदोगे अगर आप किसी होलसेलर से ना खरीद के किसानों से डारेक्ली माल खरीदोगे जिनोंने खुद के प्लांट लगाए हुए हैं क्योंकि जो होलसेलर होते हैं जिन होलसेलर उसे आप माल खरीदोगे वो होलसेलर भी वहीं से खरीदते हैं wholesale holetsaetsu na खरीद के आप directly Kisahanôs से माल खरीदी है, अगर आपका budget अच्छा है तो आप directly Kisahanोs से माल खरीद सकते हैं और अच्छा गासा मुनाफ़ा निकाल सकते हैं, मतलब उन से माल खरीद के आप wholesale भी कर सकते हो और retail भी कर सकते हो तो इस हिसाब से आप जादा मुनाफ़ा निकाल पाओगे इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक चीज़ों सजेश्ट करना चाहूंगा कि आप online market में भी उत्रिये आप offline market में भी जगा जगा बेचोगे ही बेचोगे अलग-अलग market में बेचोगे ही बेचोगे लेकिन आप online की market में भी उत्रिये online की market में आपको मैं आपको कुछ website बता देता हूँ जैसे कि Amazon Pantry हो गया, Jio Mart हो गया, India Mart हो गया यह सभी e-commerce platform है, सभी e-commerce website है जहाँ पे आप अपना माल बेच सकते हो आप कोई भी माल बेच सकते हो, यहाँ पे dry fruits भी बिकते हैं आप बादाम, किश्मिस का जो इन सब को भी यहाँ पे बेच सकते हो इसके लावा मैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ बेचने का कि अगर आप बड़े लेवल पर business करना चाहते हो चाहे किसी भी चीज़ का करो तो आप खुद का brand बना के करो अगर आप किश्मिस का बिजनिस शुरू करना चाहते हो तो पहले आप अपना खुद का brand बना लीज़े खुद का brand बना के अगर आप किश्मिस को बेचोगे तो आपका जो business है वो काफी जल्दी famous भी होगा और अगर famous होगा आपका brand बन जाएगा तो होता क्या है कि हमारे नाम से माल बिखता है बहुत सारे लोग agency लेते हैं हमारे brand की agency ले करके वो काम करते हैं क्योंकि brand हमारा है हमने अपने brand का नाम बनाया है बाद में नाम बिखता है लोग हमारे नाम से business करना चाहते हैं तो वो royalty देते हैं हमें हर महिने हर साल जो है रोयल्टी देते हैं तो वो जिंदीकी भर हमें रोयल्टी उससे मिलती रहती है यहां पे brand का सबसे ज़्यादा होता है देगे दोस्तों अगर आप kishmis को retail करना चाहते हो तो छोटी छोटी packing करके इसको retail कर सकते हो जैसे 10 रुपे का packet, 20 रुपे का packet, 50 रुपे का packet छोटे छोटे packet बना के उसके एक बड़ा सा पत्ता बना लो और उसको अलग अलग जितनी भी किरानी की दुकान होती है वहाँ पे sale कर दो तो आप इस तरीके से भी उनको sale कर सकते हो क्योंकि उन लोगों को भी चाहिए होते हैं इस तरीके से और काफी demand होती है 10-20 रुपे के packet की तो इस तरह से भी आप बना करके बेश सकते हो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इस business में कितना invest कर सकते हो मतलब इस business में इस business को करने के लिए कितना investment लगेगा अगर आप trading करते हो इसकी तब तो आपको कोई जगा की ज़रूत नहीं पड़ेगी एक जगा से माल खरीदा और दूसरे को बेश दिया अगर आप इसकी wholesale करते हो तो इसके लिए आपको एक दुकान लेनी पड़ेगी और एक गोदाम लेना पड़ेगा इसी के साथ दोस्तों मैं आपको एक चीज़ों सजजेस्ट करना चाहूंगा कि किशमीज के बाद आप जो है बादाम, काजू, अकरोट, पिस्ता इन सब का भी बिजनिस करिये तब ही आप जो है इसमें जादा प्रॉफिट और जादा से जादा प्रॉफिट निकाल पाओगे क्योंकि अलग अलग लोगों की अलग अलग requirement होती है तो वो आपसे demand करेंगे, वो आपसे बोलेंगे कि हमें और भी चीज चाहिए, हमें और भी सामान चाहिए तो आपको मजबुरन बाकी चीजों में भी deal करनी पड़ेगी अब इसके साथ आप गुजेश्टी नंबर भी लेना पड़ेगा और आपको packing material भी लेना होगा और एक स्टाफ भी रखना पड़ेगा काम बढ़ेगा तो एक स्टाफ रखना पड़ेगा packing करने के लिए भी जो है कि स्टाफ रखना पड़ेगा मतलब एक ही स्टाफ आपका packing भी कर लेगा बागी सारे काम देख लेगा और जिएश्टी नंबर भी लेना पड़ेगा क्योंकि ज़्यादा bulk में माल उठाओगे ज़्यादा बड़ी quantity में सावान बेचोगे और ज़्यादा profit करोगे तो जायर सी बात है आपको जिएश्टी नंबर ले करके टैक्स भी बरना पड़ेगा अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो एक जगा सामाल खरीद के दूसरे बंदे को बेचना चाहते हो तो आप 2 लाग 3 लाग का शुरू कर सकते हो और ट्रेडिंग भी कर सकते हैं और रीटेल भी कर सकते हैं अब मैं आपको उसमें बताता हूँ कि इस बिजनस को करने के बाद आप इसमें कितना profit margin निकाल सकते हो अब ये profit margin जो है ये season के हिसाब से भी depend करता है मतलब कैसा season चल रहा है उसके हिसाब से भी ये depend करता है profit margin देखे दोस्तों जब अंगूर की खेती होती है मतलब season के हिसाब से मतलब जब अंगूर की खेती होती है जब इसका time आता है खेती करने का होने का तो उस time अगर आप इस business को करते हो तब आप अच्छा खासा profit निकाल सकते हो और अगर आप उस time करते हो जिस time अंगूर की खेती नहीं होती है जब इसका मोसम नहीं होता है तो उस time आपका बहुती कम profit इसमें निकलेगा तो ये depend करता है season के हिसाब से कुल मिला के कहने का मतलब है कि आप इसमें 20-30% का मुनाफ़ा निकाल लोगे अगर आप बिना season के इसको करते हो तब आप 10-15% निकाल सकते हो और season में उसे करते हो तो आप अराम से 25-30% का इसमें मुनाफ़ा निकाल सकते हो तो इस हिसाब से जो है ये होता है तो दोस्तों ये थी मेरे दुआरा दी गई अभी तक की जानकारी किश्मिस के उपर तो अगर मेरे दुआरा दी गई ये जानकारी आपको अच्छी लगी और समझ में आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, कमेंट करके कुछ भी बूशना मैं आपको स्कैर अबलाई दे दूँगा ऐसी बिजनिस से जोड़ी और भी वीडियोस पाने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि डारेक नॉटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख पाओ तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद